असलाम अलेकम आज मैं बनाँगी रमजान स्पेशल प्याज के पकोड़े हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें पांच मैंने मीडियम सैज के प्याज लिए ने इसे ना ब्रीक ब्रीक काड़ लिए थे एक पाओ विर्सन डालेंगे एक पाओ विसन है चार ब्रीक अटी हुई सबस मेंट डालेंगे एक चमच नमक डालेंगे नमक अपने हसाब से डाल लेना एक चमच कुटी हुई लाल मेच यह पिसे हुई नहीं है कुटी हुलाल मिट डालेंगे आदा चम्चा लदि पोडर आदा चम्चा अदनिया आदा चम्चा भजीरा आदा चम्चा जवेन इसे थोड़ा हाथ में मसल लेंगे इसे न अच्छी तरह मिक्स कार लेंगे पहले इसे अच्छी तरह मिक्स कार लेना बाद में इसमें पानी डालना इसी तरह प्यास के पकोड़े बहुत ही अच्छी भी बनते हैं और मज़ेदार भी बनते हैं एक बार जरूर बना के देखें इस तरह अब थोड़ा सा पानी डालेंगे पानी को एक साथ नहीं डालना इतना जरूर तो होतना ही डालना इसे हमने अच्छी तरह मिक्स कर लिया है इसे इतना ही गाड़ा रखना है इसे ज्यादा नरम नहीं करना वेशन को यह दिखे प्राई के लिए आयल ही है मैंने आयल को एक मिन्टा गरम कर लेंगे आयल हमारा गरम हो चुका है कोड़े डाल लेंगे कोड़ों को गोल्डें ब्रोन कर लेंगे अब इसे फ्राई कर लेंगे कोड़ों को दो मिट तक पकने देंगे बाद में शिल्टा आना अब शिल्टा लेंगे जिसे बिल्कुल मिडियम आच पर पकाना खुल आच पर बिल्कुल भी नहीं पकाना माशाला देखें प्यास के फोड़े कितने ही अच्छे बने हैं प्यास के पोड़े हमारे त्यार हो चुके हैं अब इसे बाहर नकाल लेंगे इसे एक मिट तक ऐसे ही रहने देंगे जो एक्ट्टा आइल है वो निकल जाएगा माशाला देखें प्यास के पोड़े हमारे बहुत ही अच्छे बने हैं कितने ही क्रिस्पी बने हैं आप रुम्जान में एक बार जरूर ट्राइ करें हमारी वीडियो पसंदा है तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अच्छा अच्छा अफिस